तो दोस्तों, आज हम सीखने वाले CSC DigiPay mobile application में बैंक अकाउंट add kaise करते हैं। अपना खुद का बैंक अकाउंट add करना है और अपने रिलेटिव का, और बैंक अकाउंट add करने पर अपने को कितना कमीशन मिलता है पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए। सबसे पहले अपने DigiPay Lite application को ओपन कर लेना है। यहाँ पर थ्री लाइन पर जैसे क्लिक करेंगे, कैश आउट पर क्लिक करते, मैक्रो एटीएम वैलेट पर क्लिक करते, उसके बाद सेकंड नंबर वाले मैक्रो एटीएम टू बैंक पर क्लिक करना है। इस तरीके से आपके सामने डैशबोर्ड शो हो जाएंगे। यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर भी शो हो जाएगा। ट्रांसफ़र पर क्लिक करते हैं। ट्रांसफ़र पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से डैशबोर्ड शो होगा। यहाँ पर सेलेक्ट बैंक पर क्लिक करेंगे, आपके कितने अकाउंट यहाँ पर ऐड है वो सब कुछ डिटेल यहाँ पर शो हो जाएंगी। आपको नया एक अकाउंट नंबर add करना अपना हो या फिर अपने फैमिली मेम्बर का, तो यहाँ प्लस वाले आइकन पर क्लिक करते हैं। जैसे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करते हैं, फिर एक बार आपके इस वैलेट के अंदर कितने अकाउंट ऐड है फिर एक बार यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे। उसके बाद प्लस पर क्लिक करते पर्सनल अकाउंट, ये पर्सनल अकाउंट है, आपकी जो भी डिटेल है, beneficiary detail, account number, select bank, IFSC code, enter pin code, ये डिटेल फिल करेंगे, ओटीपी फिल करेंगे तो आपका पर्सनल अकाउंट यहाँ पर ऐड हो जाएगा। बट मैं आज जो वीडियो बना रहा हूँ रिलेटिव अकाउंट के बारे में, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो रिलेटिव अकाउंट पर क्लिक करेंगे, उनका account number, select bank, IFSC code, email ID, mobile number, सब कुछ डिटेल फिल करेंगे और यहाँ पर आपको उनका रिलेशन फिल करना है, जैसे कि मदर, फादर, वाइफ, सन, जो कुछ है यहाँ पर उनको सेलेक्ट कर लेना है। उनका बेनिफिशरी का name, Aadhaar number, enter pin code करेंगे और गेट ओटीपी करेंगे तो आप किसी भी अपने फैमिली मेम्बर का अकाउंट यहाँ पर ऐड कर सकते हो और अच्छा खासा कमीशन और ट्रांजैक्शन कर सकते हो। बहुत आसानी के साथ डीजीपे एप्लीकेशन में आप अकाउंट add कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को।